असलाम औरकम विवर्ज आज में पांचे पो शनाइयां लगाने का आपको त्रिक्व दाओंगी कि पांचे पोष किस्तरा से लगाएं जायाएं कि अपके चुनुंट ना बने तो यह दे यहां तक जमरत बार का पांचा था थि ह दे निशाद लगा लिए ये इसको फोल्ड करने करने कर लिए यह देखिए विए कि इसको फॉल्ड करने कर ली में कितना रख यह मैं अब को उपत्ते थे हूं तो यह मैंने तकरीबन धाई इंच से एक पॉइंट काम है और जो मैंने पांचे का पटी रखी है तो पांचे की पटी का जो साइज है वह मैंने रखा है तकरीबन डेड़ इंच चाहिए रखें तो इसको अब इसके साथ प्रस कैसे करना है चपकाना कैसे आपने इसके साथ इ इदर वाली साइट पर पेस्ट करते हैं कि हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे तो इसमें फिंशिंग ज्यादा आएगी तो इससे हमारे पांचे में यहां पर जब स्लाइड गाए जाती है तो आप इसको इस साइट पर पेस्ट करें यह देखें यहां आपने इसको नीचे हम यहां मैं इसको paste करके आपको दिखाऊंगे, तो यह देखें मैंने दोनों पांचे प्रेस कर लिए यह देखें इस तरह से आपकी pressing अच्छे से होनी चाहिए, देखें इस तरह से फिर मैंने इसको इस तरह से टन किया, यह देखें, इस साइट से भी हलका सा शावर लगाके आपने देखेंगे, उन पर भी इस लाइएं लगी होती है, बहुत अच्छी लगती है, खासकर गर्मियों के कप्रों के लगी इस लाइएं, मुझे तो बहुत पसंद है, तो यह देखें, कितिनी फासित के साथ सीधी और बहुत ही खूपसूती से लाइन स्लाइएं लग रही है, तो जब हम दोनों पांचे बनाते हैं, तो फिर तो साथ सा स्लाइएं लगाते हैं, तो मैं आपको एक ही बना कर दिखाऊंगे, प्लीज आपसे रिक्रस्ट है, कि च आपने कपड़े को बस इस तरह से अच्छे से सेट करके रखते जाना है, हाथ की मदद से, तो यह देखें, स्लाइएं कहीं से भी कोई सिल्वर्ट जा चुनट नहीं है यह पांचे में, बहुत ही खुबसूरती और नफासत के साथ स्लाइए लगई पांचे पर, यह देखें, एक पैर की स्लाइए से मैंने स्लाइए लगा, यह नीचे से देखें, इसकी के मार्जन से मैंने स्लाइए लगा थी, तो स्लाइए मेरी सारी बराबर आई है, इसी तरह से मैं दूसरे पांचे पर स्लाइए लगा कर, तो मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखांगी, कि पांचा बना हुआ कितने वह खुबसूरत लगता है, तो यह देखें, इसकी